हेलो फ्रेंड्स, व्हाट्सअप। आज हम सामान्य अध्ययन के इतिहास के मध्यकालीन भारत के इतिहास में सबसे पहला टॉपिक भारत पर विदेशी आक्रमण, इसकी चर्चा करेंगे इस वीडियो में। तो आइए हम देखते हैं कि किस तरीके से विदेशी आक्रमण यहाँ पे भारत में करते हैं। तो उसमें तीन आक्रमणकारी हैं जो कि क्रम वाइज हम देखेंगे इसमें। पहला है अरबी आक्रमण, दूसरा है तुर्की, तीसरा अफगानी आक्रमणकारी। तीन आक्रमणकारी थे जिसमें से पहला भरत आ, मतलब अरब आक्रमणकारी जो था वो था मोहम्मद बिन कासिम। इसके आक्रमण के पीछे का रीजन क्या था, कारण क्या था? श्रीलंका के एक शासक थे, आ, वो खलीफा वलीद के लिए कुछ उपहार भेजे, जिन्हें देवल नामक एक बंदरगाह पर वहाँ पर समुद्री लुटेरों ने उसके जो उपहार दिए गए थे श्रीलंका के शासक द्वारा उसको लूट लेते हैं, जिसकी वजह से खलीफा वलीद नाराज हो जाते हैं और वहाँ पर अल हज्जाल, वहाँ को जो ईरान का शासक है उसको आक्रमण करने के लिए भेज देते हैं भारत पर। क्यों? क्योंकि यहाँ का जो शासक था सिंध का, दाहिर नाम था उसका, उस दाहिर ने उसकी सहायता करने से मना कर दिया था, इसीलिए खलीफा वलीद ने अल हज्जाल को आक्रमण करने के लिए कहा। अब अल हज्जाल खुद आक्रमण ना करके अपने दा, दामाद या अपने भतीजे जिसका नाम था मोहम्मद बिन कासिम, वो उसको आदेश देते हैं और मोहम्मद बिन कासिम यहाँ पर आकर के आक्रमण करता है। इसी मोहम्मद बिन कासिम की सहायता बौद्ध भिक्षुओं ने की थी और ये पहली बार सिंध में जजिया कर लागू करता है। ये जजिया कर हम आगे चल करके अकबर के समय में भी देखेंगे, अकबर भी जजिया कर लागू करता है। अच्छा, जजिया कर था क्या? यह एक राजनीतिक कर हुआ करता है, हुआ करता था राजनीतिक कर जो कि गैर मुसलमानों पर लगाया जाता है। मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध में मकतब स्थापित किए थे। मकतब वही जो कि प्राथमिक शिक्षा केंद्र हुआ करते थे और आज भी ये हमें देखने को मिलते हैं मकतब। इस आक्रमण की जानकारी हमको कहाँ मिलती है? चचनामा में। चचनामा, इसका नाम चचनामा क्यों था? चच जो था वो दाहिर के पिता का नाम था, उसी आधार पे इस किताब का नाम चचनामा पड़ता है, जिसके लेखक अज्ञात हैं। इसको आज तक पता नहीं चला कि किसने चचनामा लिखी थी। दाहिर एवं जय सिंह लड़ते हुए मारे गए थे। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध में, ये तो हमने देख लिया। ठीक है, आक्रमण का वास्तविक कारण क्या था? भारत की आर्थिक संपन्नता। भारत की आर्थिक संपन्नता इतनी ज़्यादा थी कि इसी की वजह से भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। यहाँ आ, सोने चांदी आदि सब चीज़ों से लेकर के यहाँ के आ, इसकी आर्थिक संपन्नता बहुत ज़्यादा थी।
ठीक है, इसी सब की वजह से आक्रमणकारी यहाँ पर बार बार आते हैं और इसको लूट करके लेके जाते हैं। अरबों ने आगे बढ़ने का प्रयास बहुत ज़्यादा किया था, लेकिन गुर्जर प्रतिहारों ने उनका बहुत ज़्यादा विरोध किया और यही एकमात्र हमको गुर्जर प्रतिहारी देखने को मिलते हैं जो कि उसका विरोध करते हैं। अब आक्रमण का कुछ प्रभाव भी पड़ेगा, जिसमें हम राजनीतिक प्रभाव, आर्थिक प्रभाव, सामाजिक प्रभाव, इस तरीके से कई प्रभाव देखते हैं, जिसमें हम सांस्कृतिक प्रभाव की यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो इसने सबसे पहला जो किया काम कि पंचतंत्र का अरबी भाषा में अनुवाद करता है, जिसका नाम रखता है कलीला व दिमना। उसके बाद हम देखते हैं सुश्रुत सुश्रुत एक जो चरक संहिता जिन्होंने लिखी थी, उसका भी अरबी भाषा में अनुवाद किया गया। अब ब्रह्मगुप्त की एक किताब है, ब्रह्मगुप्त की दो किताबों का अनुवाद किया गया, जिसमें पहली किताब है ब्रह्म ब्रह्मस्फुट सिद्धांत, उसके बाद हम देखते हैं खंडन खाद्य। तो ब्रह्मस्फुट सिद्धांत जो है वो लिख, उसको अरबी भाषा में अनुवाद करके उसका नाम रखा जाता है अल सिंध हिंद। उसके बाद खंडन खाद्य का जो अनुवाद करके अरबी भाषा में अनुवाद करके जो उस किताब का नाम रखा जाता है अल अरकंद। तो ये इसको एज it is ऐसे ही याद कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। अब हम देखते हैं अरबों ने भारतीय दशमलव प्रणाली, अच्छा उन्होंने कुछ किया तो कुछ यहाँ से भी लेके जाएंगे, तो दशमलव प्रणाली ये यहाँ से ग्रहण करते हैं और इसको ले जा करके अरब देशों में इसको प्रसिद्ध भी करते हैं। तो इसमें जो प्रसिद्ध करने का जो सबसे नाम, सबसे पहले नाम आता है अल ख्वारिज्मी, इसी ने अरब देशों में इसे प्रसिद्ध किया, यहाँ की जो दशमलव प्रणाली प्रणाली थी, ठीक है, इसको वहाँ पे हिंदसा कहा जाता है और यूरोप में अरबी संख्या पद्धति कहा जाता है इसी को। व्यापार वाणिज्य में वृद्धि भी इन लोगों ने करी थी। अब हम देखेंगे अरब आक्रमण के बाद में तुर्क आक्रमण। तुर्क आक्रमण, <clears throat> ये तुर्की वास्तविक तौर पे देखा जाए तो ये बर्बर जाति के मध्य एशियाई थे, ठीक है। तुर्कों ने गाजी उपाधि को प्रसिद्ध किया था, गाजी, ठीक है, ये गाजी आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। इसमें हम देखते हैं तुर्क साम्राज्य का संस्थापक, वास्तविक संस्थापक कौन था? अलप्तगीन, ठीक है, अलप्तगीन। फिर उसके बाद आता है सुबुक्तगीन, जो कि भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम तुर्की था। अब देखिए भारत पर प्रथम आक्रमणकारी जो अरबी था, क्या नाम था? मोहम्मद बिन कासिम। प्रथम तुर्की कौन था जो कि भारत पर आक्रमण किया था? सुबुक्तगीन। सुबुक्तगीन का लड़का था महमूद गजनवी। अब यही महमूद गजनवी जो यहाँ पर आता है और सत्रह बार आक्रमण करता है। इसने सीस्तान के, के शासक खलफ बिन अहमद को भी पराजित किया था। सीस्तान एक जगह है जहाँ के शासक थे खलफ बिन अहमद, उनको पराजित किया और खलीफा ने इसे, खलीफा कौन? वही वलीद खलीफा। खलीफा ने इसे सुल्तान की उपाधि प्रदान की। ये प्रथम ऐसा मुसलमान था जिसने सुल्तान की उपाधि धारण करी थी, ठीक है।
इसको एक और उपाधि मिलती है बुत सिकन। बुत सिकन का मतलब होता है मूर्ति भंजक। बुत मतलब मूर्ति और शिकन मतलब तोड़ने वाला, यानी कि मूर्ति को तोड़ने वाला, ये इसके लिए फेमस होता है महमूद गजनवी। ठीक है, खलीफा के समक्ष हिंदुस्तान पर प्रतिवर्ष आक्रमण करने का इसने प्रण लिया। प्रण लिया, इसने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किए। उन सत्रहों बार के आक्रमण में कुछ कुछ जो प्रसिद्ध हैं उन आक्रमणों की जिसकी वजह से कुछ प्रभावित, कुछ प्रभाव यहाँ पे पड़ते हैं, जैसे सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक और राजनीतिक, उसके हम जो है यहाँ पे चर्चा करेंगे। जिसमें पहला आक्रमण एक, यहाँ हम देखते हैं ग्यारह हज़ार, एक हज़ार, एक हज़ार ईस्वी में वह हिंद पर आक्रमण करता है, जिसमें जयपाल को पराजित करता है और जयपाल इसी की वजह से सुसाइड कर लेता है। ठीक है, एक हज़ार नौ ईस्वी में आ, हम देखते हैं कि नारायणपुर में आक्रमण करता है, जो कि अलवर राजस्थान में, वर्तमान में अलवर नाम है उसका। एक हज़ार चौदह ईस्वी में फिर आक्रमण, तीसरा आक्रमण है थानेश्वर हरियाणा में जो कि था। आ, उसके बाद हम देखते हैं एक हज़ार सोलह ईस्वी में कश्मीर में, फिर उसके बाद ये भी उसका असफल आक्रमण था कश्मीर वाला। अब हम देखते हैं ग्यारह हज़ार, एक हज़ार अठारह, एक हज़ार उन्नीस ईस्वी में कन्नौज व मथुरा में। ठीक है, इसी तरीके से अगला ग्यारह, एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में प्रभास पट्टनम जो कि सोमनाथ में था, ये इसका सब, सबसे सफल आक्रमण था। प्रभास पट्टनम वाला जो आक्रमण था, सोमनाथ मंदिर में हमला किया था और इसने वहाँ से जितने तहखानों में जितनी आ, सारी संपत्तियाँ, जितने आ, मंदिर के जागीर, जितनी मंदिर के आभूषण, जितने स्वर्ण वहाँ पे मूर्तियाँ थी, सबको ये वहाँ से लूट के ले गया था। इसको हम सभी लोग लगभग जानते ही हैं। एक हज़ार चौदह ईस्वी में थानेश्वर जो कि हरियाणा में था, ये हम इसको किनारे से देख लिए हैं क्रम वाइज। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं कि जब ये सोमनाथ पे आक्रमण किया था तो वहाँ से लौटते समय ये कच्छ व सिंध का रास्ता लिया था, मतलब कच्छ व सिंध के रास्ते से होते हुए ही वह वापस गया था। ये एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसीलिए यहाँ पे मेंशन किया। एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी में जाटों के विरुद्ध इसने अभियान किया। ये इसका अंतिम अभियान था क्योंकि एक हज़ार तीस ईस्वी में गजनवी की मृत्यु हो जाती है। अब उसके बाद हम देखते हैं इसके कुछ दरबारी विद्वान थे, उन सबका नाम यहाँ पे हम मेंशन करते हैं, जिसमें जो है हम सबसे पहला देखते हैं उतबी नाम का एक विद्वान था, दरबारी विद्वान था, जिसने एक किताब लिखी थी किताबुल यामनी। ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। कुछ किताबें उनके लेखक ये एग्जाम में पूछे जाते हैं यहाँ पे, इसीलिए उसका नाम मेंशन है। दूसरी हम किताब देखते हैं तारीख़ सुबुक्तगीन या तारीख़ मसूदी, जो कि बैहाकी नामक एक दरबारी विद्वान था, उसने लिखा था। लेनपुल एक जो है एक ब्रिटिशर लेखक है, ये लेनपुल ने वैहाकी को, इसी वैहाकी को पूर्व का पेप्स कहा है।
और एक तीसरा जो विद्वान है, दरबारी विद्वान फिरदौसी, इसने एक किताब लिखी शाहनामा, ठीक है। अब हम चौथा इसी तरीके से देखते हैं अल बरूनी, जिसने तहकीक इन हिंद या किताबुल हिंद, ये इसने किताब लिखी थी अरबी भाषा में। अच्छा, अल बरूनी जो था इसके बारे में आइए हम कुछ देख लेते हैं। इसने ये जो है ख्वारिज्मी का निवासी था। ख्वारिज्मी के निवासी के साथ में हम इसके कुछ और भी चीज़ें, इसने इसे फारसी, अरबी, तुर्की भाषाओं का ज्ञान था, ठीक है। तो <clears throat> उसी के साथ में इसे दर्शन शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र, खगोल शास्त्र, इतिहास, राजनीति विज्ञान आदि विषयों का ये ज्ञाता भी था। कन्नौज आक्रमण के समय ये भारत आया था। कौन? यही आ, ये जो है अल बरूनी। अल बरूनी ही कन्नौज के कन्नौज पे जब आक्रमण करता है गजनवी, तभी ये भारत आया हुआ है। और भारत में संस्कृत एवं ज्योतिष शिक्षा भी ग्रहण करता है। कहाँ पे जाकर के? बनारस में। अपनी पुस्तक में सती प्रथा, वर्ण व्यवस्था, जाति प्रथा का वर्णन भी किया हुआ है अल बरूनी ने। भारतीयों को विद्वान बताता है, लेकिन भारतीयों को कूप मंडूक भी कहता है ये। <clears throat> अब हम देखते हैं मोहम्मद गोरी, जो कि अगला आक्रमणकारी है। इसका इसका अन्य नाम भी है मोहम्मद बिन साम भी कहा जाता है इसको। उस इसकी राजधानी थी गजनी और ये गौर प्रांत से आता है, इसीलिए इसका नाम गौरी पड़ता है, मोहम्मद गौरी। इसका गजनवी के साथ कोई संबंध नहीं था। ये 1175 ईस्वी में मुल्तान अभियान करता है। इसके कुछ अभियान बड़े फेमस हैं जो कि एग्जाम में कई बार पूछा भी जा चुका है, इसीलिए यहाँ पे है। ये 1175 में मुल्तान अभियान, 1178 में गुजरात का अभियान। यहाँ का जो शासक था गुजरात का उस समय मूल द्वितीय या भीम भीम द्वितीय था। इसकी माँ नायिका देवी इसकी संरक्षिका थी। किसकी संरक्षिका? भीम द्वितीय की। नायिका देवी को गौरी ने बुरी तरह पराजित किया। भीम द्वितीय की राजधानी उस समय क्या थी? अन्हिल पाटन। अन्हिल पाटन ये उस समय गुजरात की राजधानी हुआ करती थी, ठीक है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का प्रथम युद्ध होता है, बानवे में द्वितीय तराइन का ही द्वितीय युद्ध होता है, जिसमें एक तरफ है पृथ्वीराज चौहान, दूसरी तरफ है गौरी। यहाँ पे गौरी पराजित होता है। तराइन का द्वितीय युद्ध जब होता है उसमें पृथ्वीराज चौहान फिर हैं और इस तरफ है गौरी, इसमें गौरी जीत जाता है, ठीक है। इस समय दिल्ली का जो शासक था वो था गोविंद तृतीय, ये याद रखिएगा क्योंकि तराइन के प्रथम युद्ध, तराइन के द्वितीय युद्ध के समय आ, कौन आ, दिल्ली में जो शासक जो था उसका क्या नाम था ये पूछा जा चुका है, गोविंद तृतीय था। इस समय दिल्ली का शासक गोविंद तृतीय था, ठीक है। ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में तो दो तो हमने देख लिए, ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ बानवे, फिर ग्यारह सौ चौरानवे में अब चंदावर का युद्ध हो रहा है। चंदावर का युद्ध हो रहा है, इसमें कौन कौन है? जयचंद गहड़वाल और गौरी। इसमें गौरी फिर जीता और गौरी ने ऐबक को, गौरी ने जाते समय यहाँ से जब भारत से वापस जा रहा था उस समय ऐबक को विजित क्षेत्रों का गवर्नर नियुक्त कर देता है और ताकि ये देख रेख करे, यहाँ से आ, सब कुछ कर वसूली करे और यहाँ से गजनी वापस चला जाता है। कौन? गौरी, मोहम्मद गौरी गजनी वापस चला, गजनी उसकी राजधानी थी, वहाँ वो वापस चला जाता है। 1205 ईस्वी में खोखरों के विरुद्ध एक अभियान करता है और गौरी वहीं पे घायल हो जाता है और 1206 ईस्वी में उसकी मृत्यु हो जाती है। गौरी ने मोहम्मद बिन साम नाम के, जो कि इसका दूसरा नाम भी था मोहम्मद बिन साम, उसी नाम से ये सिक्के चलवाता है जिन्हें दहलीवाल के सिक्के कहा जाता है। उन सिक्कों पर देवी लक्ष्मी का चित्र मिलता है। चलिए अब इसको हम यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।